हेलो नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं राजपाल सिंह और आप देख रहे हैं the imaging. तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आज हम आपको सिखाएंगे कि किसी भी फ़ोटो में से स्किन टोन जो होती है उसकी फ़ोटो की, उसको दूसरी फ़ोटो पे कैसे अप्लाई किया जाए बहुत ही इजीली तरीके से, मतलब कि स्किन टोन को कैसे मैच किया जाए किसी अदर फ़ोटो में से, अनदर फ़ोटो में से उठा करके स्किन टोन को कैसे मैच किया जाए आपकी इमेज पे। तो चलिए दोस्तों, बिना समय को गंवाते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नए नए वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को कर दें Like, क्योंकि वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है। पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। तो चलिए दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो दोस्तों यहाँ कंप्यूटर स्क्रीन पर हम आ गए हैं और यहाँ पे मैं दो इमेजेस जो है वो ओपन कर लेता हूँ जो मैंने unsplash.com से दी थी। ये देखिए दोस्तों, मैं ड्रैग करके ये दोनों इमेजेस जो है मैंने यहाँ ओपन कर लिए हैं। ठीक है दोस्तों, ये जो है इसका हमने कलर जो है चेंज करना है और ये जो है ये हमारा सोर्स कलर है, मतलब इस इमेज में से कलर उठाएंगे और इस इमेज पे हम अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम एक न्यू फाइल जो है वो यहाँ क्रिएट कर लेते हैं। ये वाली एक इमेज मैंने यहाँ क्रिएट कर ली है और सबसे पहले हम सोर्स इमेज जो है इसको कॉपी कर लेते हैं। कंट्रोल ए से हमने किया है सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल सी से हमने कॉपी किया है और यहाँ से मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और यहाँ हम पेस्ट कर देते हैं। ये हमारी सोर्स इमेज हो गई दोस्तों। ठीक है, इसको मैं मूव करके यहाँ सेट कर देता हूँ। थोड़ा सा इसको हम जूम कर लेते हैं इस तरीके से। और अब हम दूसरी इमेज को भी इसी तरीके से कॉपी करके ले आएंगे और इसको भी हम थोड़ा सा जूम कर देंगे इस तरीके से। तो ये हमारी दो इमेजेस हो गई। ठीक है दोस्तों, हम थोड़ा सा बीच में गैप कर लेते हैं क्योंकि यहाँ ही हम यूज़ करेंगे कुछ। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, आई ड्रॉपर टूल का यूज़ करते हुए हमें कलर जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेने हैं। तो आई ड्रॉपर टूल की सेटिंग क्या रखनी है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे हम यहाँ से आई ड्रॉपर टूल जो है वो यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसकी सेटिंग रहेगी इसकी सेटिंग रहेगी यहाँ पे फाइव बाई फाइव एवरेज और यहाँ सैंपल ऑल लेयर सेलेक्ट रहना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से जो सोर्स हमारी इमेज है जिसका कलर हमें उठाना है वहाँ पे क्लिक करके उसका कलर जो है ले लेंगे और ब्रश टूल के सहायता से हम यहाँ पे थोड़ा सा ब्रश की सेटिंग को मैं चेंज कर लेता हूँ वापस से।
और यहाँ पे हम जो है एक कलर की सैंपल लेयर बना लेंगे। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, लेयर विंडो हम ओपन कर लेते हैं यहाँ पे, लेयर पैनल। ठीक है, लेयर पैनल में हमें एक न्यू जो है लेयर क्रिएट कर लेनी है ब्लैंक। इस तरीके से हमने ब्लैंक लेयर क्रिएट कर ली। तो यहाँ पे मैं इस कलर की एक सैंपल ले लूँगा। ठीक है दोस्तों, इसी तरीके से हम ड्रैग करके दूसरे फोटो का सैंपल भी यहाँ से उठा लेंगे अल्ट का यूज करते हुए। यहाँ पे क्लिक किया, अब हम यहाँ पे जो है दूसरा सैंपल कलर भी ड्रॉ कर लेंगे इसी लेयर के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये तो हमने कलर के सैंपल्स उठा लिए हैं दोनों इमेजेस के। अब हमें क्या करना है, अब हमें सैंपल कलर के मार्क बनाने हैं दो। तो वो कैसे बनाएंगे, यहाँ से आई ड्रॉपर टूल के अंदर ही हम जाएंगे वापस से और यहाँ पे कलर सैंपल टूल जो है इस पर हम क्लिक करेंगे बड़ी ही आसानी से। ठीक है, तो सबसे पहले हम शॉर्ट्स पे क्लिक कर देंगे दोस्तों यहाँ पे, और फिर हम करेंगे कि जिसको हमने रिप्लेस करना है कलर को उससे। ये दो हमारे जो है पॉइंट्स जो है वो बन गए हैं। अब आएगा दोस्तों बड़ा ही इंटरेस्टिंग जो काम है जो अब हम करेंगे वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उसके ज़रिए ही आप सीख सकते हैं कि किस तरीके से कलर जो है एक दूसरे पे रिप्लेस करवाया जा सकता है, जो मैचिंग जो है वो कैसे करवाई जा सकती है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहला जो सैंपल हमने लिया था, यहाँ देखिए इसकी आरजीबी वैल्यू जो है वो यहाँ आ गई है, और दूसरा जो कलर है उसकी आरजीबी वैल्यू ये है। तो हमें इस आरजीबी वैल्यू को यहाँ से उठा करके इस आरजीबी वैल्यू पे रिप्लेस करवाना है। तो वो करवाने के लिए हमें क्या करना है, एक एडजस्टमेंट टूल जो है लेना है, एक एडजस्टमेंट लेयर यहाँ पे हम नहीं बनाएंगे कर्व की। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बनाई हमने, और उसके बाद में इस एडजस्टमेंट लेयर को हम यहाँ ले लेंगे और यहाँ पे ये जो टारगेट वाला पॉइंट है इसका हम यूज़ करेंगे यहाँ से। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे क्लिक करके और हम अल्ट कंट्रोल और शिफ्ट का यूज़ करेंगे दोस्तों। कंट्रोल और शिफ्ट का यूज़ करते हुए जो हमारा जिस कलर पे हमने रिप्लेस करवाना है उस सैंपल के ऊपर हम क्लिक करेंगे यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, क्लिक कर लिया। उसके बाद में हम जाएंगे वापस से यहाँ पे। अब क्या करना था, इस आरजीबी वैल्यू को इस आरजीबी वैल्यू से रिप्लेस करवाना है। तो हम क्या करेंगे, चैनल्स का प्रयोग करेंगे। रेड चैनल में पहले जाएंगे हम, तो उसमें 135 की जगह 223 करना है हमें। तो 135 की जगह हमने किया 223। ठीक है दोस्तों, ये रेड चैनल की वैल्यू जो है वो रिप्लेस हो गई है। अब हमें इसी प्रकार से ग्रीन की करनी है। ग्रीन में हमें देखना है 107 की जगह हमें करना है 177। तो 107 की जगह कर दिया हमने 177। तो ये ग्रीन की वैल्यू जो है वो भी उस कलर पे रिप्लेस हो गई। अब हमें करना है दोस्तों ब्लू की, तो ब्लू चैनल को सिलेक्ट करेंगे। इसी प्रकार से हम 94 की जगह 154 जो है वो कर देंगे। 94 की जगह क्या करना है, 154। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो भी वैल्यू चेंज करनी है वो हमेशा आउटपुट लेवल में ही चेंज करनी है। इनपुट लेवल में आपको कुछ भी नहीं करना, बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है और आउटपुट लेवल पे ही आपको वर्क करना है। तो ये तो हो गया दोस्तों वर्क। अब हम इसे कर देते हैं क्लोज। स्किन टोन हमने मैच कर दी है। अब हम करेंगे कि ये जो हमारा कर्व का मास्क जो बना है, अब हम इसको इन्वर्ट कर देते हैं कंट्रोल आई का यूज करते हुए। यहाँ पे ध्यान रखें कि ये मास्क वाला एरिया ही सिलेक्ट होना चाहिए। कंट्रोल आई का यूज करते हुए हमने इसको क्या कर दिया, इन्वर्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ब्रश टूल की सहायता से मास्किंग करेंगे ओनली स्किन की। ये देखिए, अब हम ब्रश टूल लेंगे। ब्रश टूल हमने ले लिया और मैं शो कर देता हूँ आपको यहाँ पे टूल्स। तो यहाँ देखिए ब्लैक कलर ऊपर है तो ब्लैक कलर यहाँ भी है, तो हमें ब्लैक कलर का यूज़ नहीं करना, हमें व्हाइट कलर का यूज़ करना है। तो मैं रिप्लेस यहाँ से जो है कर देता हूँ कलर को। अब हम जो हार्डनेस है वो हमें कम रखनी है, बिल्कुल हार्डनेस को हम हार्डनेस बहुत बहुत ही कम रखनी है। जीरो हार्डनेस मैंने यहाँ कर दी है। अब हम मास्किंग का प्रयोग करते हुए हमारी स्किन टोन जो है वो लाएंगे। ये बहुत ही ईजी मेथड है दोस्तों, इसका यूज़ करते हुए आप किसी भी स्किन टोन को रिप्लेस करवा सकते हैं, किसी भी स्किन टोन से मैच करवा सकते हैं बिल्कुल बहुत ही आसानी से। ये देखिए दोस्तों, मैच होती जा रही है। आप चाहें तो लिप्स पे भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने लिप्स को यूज़ नहीं लेना है या लिप्स का कलर जो है वो रिप्लेस नहीं करवाना है तो आप नहीं भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से जो है आप कलर को रिप्लेस करवा सकते हैं बड़ी ही आसानी से, बहुत ही आसानी से स्किन टोन जो है वो मैच हो गई है इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, इसकी स्किन टोन के साथ इसकी स्किन टोन जो है वो मैच हो गई है। शोर्स कलर का जो मैचिंग है वो यहाँ हो चुकी है। अगर आपको वैसे समझ में नहीं आ रहा है तो हम जहाँ पे शोर्स कलर हमारा है उसके साथ में जो जिस कलर को रिप्लेस करना था उस पर हम मास्क का यूज़ करके देखते हैं यहाँ से। ये देखिए दोस्तों, दोनों का कलर जो है एकदम बिल्कुल मैच हो गया है। ये देखिए दोस्तों, दोनों का कलर जो है वो मैच हो गया है। इससे हमें पता लगता है कि कलर मैचिंग जो है वो पूरी हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है कलर मैचिंग कर सकते हैं स्किन टोन की। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर कोई पहली बार मेरा दोस्त वीडियो देख रहा है तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों इस तरीके से हम जो है स्किन मैचिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों दो वीडियोज़ आपको यहाँ दिख रहे होंगे, एक मेरी राइट साइड में है, एक मेरी लेफ़्ट साइड में है। तो दोनों वीडियोस को आपको देखना बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छी वीडियो है। ये जो है रिमूव बैकग्राउंड का वीडियो है जो अभी रिसेंटली मैंने अपलोड किया था। और ये वाला जो वीडियो है ये है कि photoshop का प्लान आप कैसे परचेज़ कर सकते हैं, कैसे आप प्लान ले सकते हैं उसका वीडियो। तो दोनों वीडियोस को ज़रूर देखना।
ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।